अगर आपके पास एक चार पहिए की गाड़ी मौजूद है या फिर आप खरीद कर एक सरकारी विभाग में लगाना चाहते हैं, फिर चाहे वो आपका जल निगम हुआ, बिजली विभाग हो गया, सीमा शुल्क विभाग होता है आपका, नगर पालिका होता है, नगर परिषद होता है, ये जितने भी सरकारी विभाग होते हैं इन सभी विभागों में गाड़ियों की रिक्वायरमेंट बनी रहती है। कभी ना कभी गाड़ियाँ चेंज होती रहती हैं। इन सभी विभागों में जितने अधिकारी होते हैं उनके आवागमन के लिए भारत सरकार गाड़ियाँ किराए पर लेती है प्राइवेट सेक्टर से, प्राइवेट लोगों की जो गाड़ियां होती हैं उनसे। तो क्या क्या रिक्वायरमेंट होती हैं अगर आप सरकारी ऑफिस में अपनी गाड़ी लगाना चाहते हैं, कितने रुपए देते हैं सरकारी ऑफिस वाले अगर आप गाड़ी अपनी लगा देते हैं सरकारी ऑफिस में, ये सारी चीज़ें जानने वाले हैं, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। हेलो एंड welcome friends, मेरा नाम है Anoop सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। इसी तरीके से और भी एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोज़ को देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप किसी भी लेटेस्ट वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। So let's get started. First of all तो यहाँ पर आपके पास एक ऐसी गाड़ी होनी चाहिए या फिर अगर आप लेने की सोच रहे हैं तो आपको एक ऐसी गाड़ी लेनी पड़ेगी जिसकी रिक्वायरमेंट सरकारी विभागों में मैक्सिमम होती है। कौन सी गाड़ी हो सकती है ऐसी? सबसे पहली स्विफ्ट डिज़ायर, जिसकी रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा रहती है मैक्सिमम सरकारी जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं इनमें। दूसरी है यहाँ पर बुलेरो, बुलेरो की भी रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा होती है। इस, इसके अलावा स्कॉर्पियो होगी। और अगर कोई बड़ा ऑफिस है जैसे आपका डी एम ऑफिस वगैरह पड़ जाता है या फिर I P S office वगैरह पड़ जाता है, तो वैसे में जितने कर्मचारी होते हैं वो भी उनके साथ चलते हैं, बड़े अधिकारी के साथ चलते हैं, जिनके लिए कई केसेस में इनोवा जैसी गाड़ियां या क्रिस्टा जैसी गाड़ियों के भी रिक्वायरमेंट होती है। तो तो वैसी गाड़ियां अगर आपके पास मौजूद है तो आप बिल्कुल सोच सकते हैं सरकारी विभाग में अपनी गाड़ी लगाने के लिए। वैसे अगर आपके पास स्विफ्ट डिज़ायर या फिर बुलेरो है तो ये दोनों गाड़ियां भी काफ़ी ज़्यादा रिक्वायर्ड रहती हैं मैक्सिमम गवर्नमेंट ऑफिसेस में। दूसरी चीज़ की यहाँ पर बात करते हैं कि जो गाड़ी होती है वो तीन साल से पुरानी नहीं होनी चाहिए, या फिर कुछ ऑफिसेस ऐसे होते हैं जहाँ रिक्वायरमेंट होती है कि पाँच साल से पुरानी नहीं होनी चाहिए। तो वो आपको देखना है कि आप किस टाइप के ऑफिस में अपनी गाड़ी लगा रहे हैं। इसके अलावा जो गाड़ी का नंबर है वो आपका टैक्सी नंबर होना चाहिए। प्राइवेट नंबर के साथ आप गाड़ी को किसी गवर्नमेंट ऑफिस में नहीं लगा सकते हैं, तुरंत आपको मना कर दिया जाएगा, भैया ये गाड़ी नहीं लग सकती है। अगर आपकी गाड़ी लगेगी तो टैक्सी नंबर होना अनिवार्य है। इसी के अलावा ड्राइवर का जो डी एल होगा वो होना ज़रूरी है, जो भी उस गाड़ी को रन करेगा, और गाड़ी के जितने डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी सारे के सारे कंप्लीट होने चाहिए विथ इंश्योरेंस, और फिटनेस पूरी कंप्लीट होनी चाहिए गाड़ी की। चलिए इन सभी रिक्वायरमेंट्स को अगर आप फुलफिल कर लेते हैं तो ये जान लेते हैं कि आपकी गाड़ी गवर्नमेंट ऑफिस में लगेगी कैसे। तो लगाने के लिए आपके पास सिंपल सा तरीका है। कई बार ऐसा होता है कि गवर्नमेंट टेंडर देती है, बट आजकल ज़्यादा टेंडर नहीं निकलते हैं क्योंकि काम उनका वैसे ही हो जाता है।
वैसे कैसे हो जाता है? अभी यहाँ पर क्या होता है कि आपको डायरेक्ट जाकर पूछना होगा गवर्नमेंट ऑफिस में कि क्या आपके पास रिक्वायरमेंट है गाड़ियों की। अगर रिक्वायरमेंट होगी तो वो आपको ज़रूर बताएंगे। इसी के अलावा दूसरा ऑप्शन ये होता है कि जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स आपके आसपास हैं जहां ऑलरेडी गाड़ियां लगी हुई हैं, वहां पर कभी कभी गाड़ियों की ज़रूरत और ज़्यादा पड़ जाती है। तो वहां जितने भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी गाड़ियाँ लगा रखी हैं, आपको उन लोगों से, गाड़ियों के मालिकों से या फिर ड्राइवर से आपको बात करके रखनी है कि अगर और गाड़ी आपके ऑफिस में कोई रिक्वायर्ड हो तो मेरे पास एक बुलेरो है या फिर डिज़ायर है या फिर स्कॉर्पियो है या फिर क्रिस्टा, इनोवा, जो भी आपके पास मौजूद है, आप बता दीजिए कि ये गाड़ी है, अगर रिक्वायर्ड हो तो प्लीज़ बता दीजिएगा। आप आसपास के जितने भी ऑफिसर्स में गाड़ियाँ लगी हुई हैं, हर ड्राइवर से बात करेंगे, किसी ना किसी ऑफिस में कुछ ना कुछ दिनों के अंदर ही रिक्वायरमेंट आएगी और आपकी गाड़ी ईजिली लग जाएगी। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अगर आपकी गाड़ी लग जाती है तो गवर्नमेंट ऑफिसर्स के द्वारा कितने रुपए आपको पे किए जाते हैं। वैसे तो तीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार तक रहता है, वो डिपेंड करता है कि आपकी गाड़ी कौन सी है, कितनी महंगी है। अगर बड़ी गाड़ी है तो ज़्यादा पैसे मिलेंगे और अगर छोटी गाड़ी है फिर भी तीस हज़ार से नीचे क्या ही जाएगी अगर गवर्नमेंट ऑफिस में गाड़ी लगी है। इसके अलावा जितना भी फ्यूल डीजल खर्च होता है या पेट्रोल गाड़ी है तो पेट्रोल खर्च होता है, उसको किलोमीटर के हिसाब से आपको पैसे दिए जाते हैं कि कितने किलोमीटर गाड़ी आज चली है और उतने किलोमीटर के पैसे आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाते हैं। ओके गाइस, ये थी एक छोटी सी वीडियो की आपकी गाड़ी अगर है तो आप कैसे गवर्नमेंट ऑफिस में लगा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।